नमस्कार दोस्तों, Pooja design and stitching channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में देखिए हम पाँच साल के बच्चे के लिए टोपी बनाएंगे। बिल्कुल सिंपल तरीका है इस टोपी का बनाने का और इससे सिंपल और टोपी नहीं बनाई जाती। बिल्कुल सिंपल तरीके से आप किसी भी साइज़ की टोपी बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमने यहाँ पर एक सर्कल कट किया हुआ है। देखिए, तो इस सर्कल हमने इसकी लेंथ किस लेंथ में कट किया देखिए, जो fabric लिया है उसकी चौड़ाई और लंबाई दोनों यहाँ पर सोलह इंच ली है और फिर उसको फोर फोल्ड करके सर्कल कट करके लिया है। पट्टी हमारी ये सोलह इंच है देखिए, क्योंकि एक कान से दूसरे कान तक का जो राउंड है बच्चे का वो साढ़े चौदह इंच है, तो मैंने थोड़ी बड़ा कर ली है इसमें थोड़ा सा। तो ये देखिए, आपका जितना भी मेजरमेंट हो आप उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और यहाँ पर मैंने क्रीम कलर के छोटे छोटे स्क्वायर पीस लिए हैं डिजाइन बनाने के लिए। और सर्कल को इस तरीके से देखिए हाफ में फोल्ड कर लेंगे, बैक साइड में पाँच इंच पर इस तरीके से दो कट लगा लेंगे। और यहाँ पर ही देखिए इस तरीके से एक एक इंच की प्लेटें डालते हुए एक कट से जो हमारा दूसरा कट है बड़े वाले राउंड में, वहाँ तक हमने इसको सबको इस तरीके से बना लेना है। कॉटन का मैंने ये fabric लिया है। अगर आप टोपी बनाएं बच्चों के लिए तो इस तरीके से fabric ले सकते हैं। तो सभी साइज की अलग अलग पैटर्न, अलग अलग डिजाइन की टोपी मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। अगर आपको topi banana पसंद है और बनाना चाहते हैं तो जाकर देख सकते हैं, सीख सकते हैं। और अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें। तो ये देखिए, जो हमारा एरिया है प्लेटेड वाला, उसको हम मेजर करेंगे तो देखिए साढ़े चौदह इंच मेरा यहाँ पर आ रहा है। तो जितना मेरा मेजरमेंट है उतना फिक्स आ रहा है। सोलह इंच भी मैं यहाँ पर रख सकती हूँ। तो एक प्लेट मैं यहाँ पर खोल लूँगी तो पूरा सोलह इंच हो जाएगा, क्योंकि सोलह इंच की हम फ्रंट पे पट्टी यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से जो पाँच इंच का हमने बैक साइड में कट लगाया था उसको कट कर दिया है। और अब ये पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। और नीचे पट्टी को सीधा रखेंगे और ऊपर से इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। मेरी थोड़ी सी लंबाई में एक्स्ट्रा है तो उसको मैं बाद में कट कर दूंगी। ये देखिए, और इसको इस तरीके से फोल्ड करके इसके नीचे ट्रायंगल्स लगाएंगे जो हमने बनाए हैं वाइट कलर के, तो उनसे उससे क्या है इसका लुक और भी सुंदर आ जाएगा। आप चाहे तो इसको सिंपल भी छोड़ सकते हैं और इसी तरीके से पट्टी को फोल्ड करके डबल सिलाई लगाकर भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने ये ट्रायंगल यहाँ पर लिए हैं और इनको इस तरीके से अंदर देते हुए पट्टी के और इसको थोड़ा सा अच्छा सा लुक और देंगे ताकि ये सुंदर लगे बच्चे के ऊपर। तो देखिए इस तरीके से एक एक ट्रायंगल बनाते जाएंगे और इस तरीके से लगाते हुए पूरी किनारी पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए थोड़ा सा ट्रायंगल एक के ऊपर एक रखना है और फिर इस तरीके से पूरे हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे। इस तरीके से जो भी बचा हुआ fabric होता है ब्लाउज का, सूट का, उससे हम इस तरह की सुंदर सुंदर topi बना सकते हैं छोटे बच्चों के लिए। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर ये लगा लिया है। अब सभी पर कॉर्नर पर मैं एक एक पिंक कलर का मोती लगाऊंगी यहाँ पर और पट्टी पर डबल सिलाई कर दूंगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अंदर की साइड से जो fabric, इसमें अंदर की साइड जो दबा हुआ fabric है वो उठा उठा ना रहे इससे भी, और इसका लुक डबल सिलाई से अच्छा भी आता है, इसलिए मैंने एक सिलाई यहाँ पर लगा दी है। बैक साइड में हम जो बांधने वाली डोरी है वो यहाँ पर लगाएंगे तो डेढ़ इंच उसकी चौड़ाई है और लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी बांधनी चाहें उसके हिसाब से। तो देखिए सेंटर से इस तरीके से रखें, दोनों साइड बराबर होनी चाहिए आपकी जो ये डोरी। तो सेंटर से रखने से क्या है दोनों साइड बराबर का हमें पता चलता है। तो इस तरीके से हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लें। और इसको पलट लेंगे हम। ये देखिए इस तरीके से पलट के और इस पर पूरे पर सिलाई यहाँ पर लगा देंगे। बहुत सिंपल है topi और इस तरह की जो topi का जो ये पैटर्न है बनाने का हमारा, ये क्या है कि फिटिंग इसकी बहुत अच्छी आती है बच्चे के सिर में, क्योंकि सर्कल में हम इसको बनाते हैं तो अंदर की साइड से पूरा सिर अच्छे से कवर हो जाता है और अच्छे से इसकी फिटिंग आती है। तो अगर आपको इस तरह से बनाना पसंद है तो आप ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए इस तरीके से ये हमने बांधने वाली डोरी यहाँ पर लगा ली है और मोती भी मैं इस पर अटैच कर लूँगी, फिर इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। ये देखिए तो मोती अटैच करके देखिए इसका फाइनल लुक। तो ये मैंने मोती यहाँ पर अटैच कर दिए हैं, तो topi हमारी बनकर रेडी हो गई है। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.